कारकम में उपस्तित करणा ट्रका के राजपाल, स्री थावर्चन गहलोजी, मुख्य मंत्री, स्री बसवराज बुम्बाई जी, केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी गण, राज्य सरकार के मंत्री गण, साउसद गण, विधाय गण, और करणा ट्रका के और देश के मेरे नवजवान साथियों, मुरू साविरा मठा, शिद्धारूठा मठा, इंतहा अनेक मठागला क्छेत्र के, नन्ना नमस्कार गळू, रानी चेन्नम्बाना नाडू, संगली रायन नाना बिडू, इपुन्य भुमिगे, नन्ना नमस्कार गळू, करणा टका का ये खेत्र, अपनी परंपरा, संस्कृति और ग्यान के लिए प्रसिद्ध है, यहां की अनेक विभूतियों को, ज्यान पीट पुरसकार से सम्मानित किया गया है, इस खेत्र ने देश को एक से बढ़कर एक महान संगितकार दिये है, पंडित कुमार गंदर्व, पंडित बसवराज राजगुरु, पंडित मल्लिकारजुन मांसोर, भारत रत्ना, पंडित भिमसेन जोशी, और पंडिता गंगुभाई हंगल जी को, मैं आज पुबली की धर्ती पर आकर नमन करते हुई अपनी स्रधांजली देता हूँ, साथियों, साल दोहजार तेईस में, राष्टिय युवाद दिवस का ये दिन बहुत विशेश है, एक और ये उर्जा महोच साओ, और दूसरी और आज़ादी का अमरुत महोच साओ, उठो, जागो, और लक्स दे पहले मत रुको, एली, एद्देली, गुरु मतवातन का निल्ददी, विवेक का निंजी का ये उद्गोश, भारत के युवाओं का जीवन मंत्र है, आज अमरित काल में हमें अपने कर्तव्यों पर जोड देते हुए, अपने कर्तव्यों को समत्ते हुए, देश को आगे बढ़ाना है, और इसमें भारत के युवाओं के सामने स्वामी विवेक का निंजी की बड़ी प्रेरणा है, मैं इस आउसर पर स्वामी विवेक कनंजी के चरणों में नमन करता हूँ, अभी कुछ दिन नहीं पहले करनाटका की धर्ती के एक और महान संत्त त्री सिद्देश्वर स्वामी जी का देहावसान हुआ है, मैं सिद्देश्वर स्वामी जी को भी आदर पुर्वक स्थर्धान्जली अर्पित करता हूँ, चाथियों, स्वामी विवाकनंजी का करनाटका से अधुवूत रिष्टा था, उन्होंने अपने जीवन काल में, करनाटका और इस छेत्र की कई यात्राएं की थी, बंगलुरू जाते समय वो हुबली धारवार भी आये थे, इन यात्राओंने उनके जीवन को एक नई दिशा दी थी, मैसुरू के महराजा भी उन लोगों में से एक थे, जिनोंने स्वामी विवेकनंजी को शिकागो यात्रा में उनकी मदद की थी, स्वामी जी का भारत भ्रह्मन इस बात का भी प्रमाण है, कि कितनी ही सदियों से हमारी चेतना एक थी, एक राष्ट के रुप में हमारी आत्मा एक थी, ये एक भारत, स्रेश्ट भारत की भावणा का अमार उदहरन है, इसी भावणा को अम्रित काल में देश नए संकल्पों के साथ आगे बढ़ा रहा है, साथियों, स्वामी विवेकानन जी कहते थे, कि जब युवा उर्जा हो, जब युवा शक्ति हो, तो भविश्य का निर्मान करना, राष्ट का निर्मान करना, उतना ही आसान होता है, करना टका की इस धर्ती ने, खुद ऐसी कितनी ही महान विभूतिया दी है, जिनोंने अपने कर्तव्यों को सर्वो परी रखा, पेहत कम उम्र में असाधारन काम किये, कित्तूर की राणी चेन्नमा, देश की अग्रणी महिला स्वतंत्रता सेनानियों में से एक थी, उन्होंने सबसे मुश्किल समय में भी आजहादी की लडाई को नित्रुत्व दिया, राणी चेन्नमा की ही सेना में, उनकी साथी संगोली रायना, ऐसे वीर योद्धा भी, जिनके शावर्य ने प्रिटीक सेना का होसला तोड़ दिया था, इसी धर्ती के नारायन महादेव दोनी मात्र चवदा साल की उम्र में देश के लिए बलिदान देने वाले शहीद बने थे, युवा की जिवडता क्या होती है, उसके होसले कैसे मोद को भी मात दे सकते हैं, ये करनाटका के सपूत, लांस नायक, हनमन थप्पा खोपड़ने, सिया चीन के पाड़ों में दिखा दिया था, माइनस फिप्टी फाइव डिग्री ताप्पान में भी वो छे दिन तक मौद से मुकाबला करते रहे थे, और महां से जिंदा निकल करके आये थे, ये सामर्था, केवल शौर्यत तक ही सिमित नहीं है, आप देखिए, त्रिविश्वे स्वरिया जी ने, इंजिनियरिंग में अपना लोहा मनवा कर, ये साबित किया, कि युवा प्रतिभा, किसी एक दायरे में बंदी नहीं होती है, इसी तरह, देश के अलग-अलग हिस्सों में, हमारे युवाओं की प्रतिभा, और ख्षम्ता, एक से एक कल्पना तीत, अविश्वस्णिय, उदाहरों का अंबार लगा हुआ है, आज भी, मैच से लेकर के साइन्स तक, जब दुनिया के मंचों पर प्रतियोगिताय होती है, तो भारतिय युवाओं की काबिलियत, विश्व को विश्मित कर देती है, साथियों, अलग-अलग कालखंड में, किसी भी राष्ट के लिए प्रत्विक्ताय बदलती है, उसके लक्ष बदलते हैं, आज 21 सदी के जिस पड़ाओं पर हम भारतिय पहुँचे हैं, हमारा भारत पहुँचा है, वो उपयुक्त समय सद्यों के बाद आया है, और इसकी सबसे बड़ी बज़़ है, भारत का ये युवा सामर्थ, ये युवा शक्ती, आज भारत एक युवा देश है, दुनिया की बड़ी युवा आबादी, हमारे देश में है, हिंदुस्तान में है, युवा शक्ती je कीवा शक्ती दुनियुक्त शर्णियुक्ती एक युवा ज्युवा युवा अपिटेए Μजाए इंगा। और्च्छिष्क परड़ेस्ट कई देशाशण के दिए हार्णाई, तो हार्णाई भी युवाश्क्ति, we need to be young with our thoughts, with our efforts. To be young is to be dynamic in our efforts. To be young is to be panoramic in our perspective. to be young is to be pragmatic friends if the world looks to us for solutions it is because of the dedication of our Amrit generation आज जब दुनिया भारत की तरफ इतनी उम्मीदों की नजर से देख रही है तो इसके पीछे आप सभी मेरे युवा साती है आज हम दुनिया में पांचवे नंबर की अर्थवबस्ता है और हमारा लक्ष है हम इसे टॉप थ्री में लेकर के जाएं देश की ये इकोनमिक ग्रोथ हमारे युवाओं के लिए अपार अउसर लेकर आएगी आज हम क्रिस्टी के खेत्र में दुनिया की अग्रणी ताकत है क्रिस्टी के खेत्र में टेक्नलोजी और इनोवेशन से एक नया रिवालूशन आने वाला है इसमें युवाओं के लिए नए आउसर पैदा होंगे नई उचाईयों पर जाने के नए रास्ते खुलेंगे स्पोर्ट्स के खेत्र में भी आज भारत दुनिया की एक बड़ी पावर बनने की तरफ अग्रेसर हो रहा है ये भारत के युवाओं के सामर्त के कारण ही संभव हो पा रहा है आज का हो शहर हो या कस्वा हर जगे उफान पर है युवाओं का जजबा आज आप इन बंडलाओं के साक्षी बन रहे हैं कल आप इसकी ताकत से future leader बनेंगे À प्रiska प्रक्ष्म्स या यजिड कि अस्पती बनेंगे कि इसक्पती ही त्यूर्मिर्फन ग mentally चंजे,कि बनेंगे के बनेंगे for India on the global scene, for every mission, a foundation is needed, whether it is economy or education, sports or startups, skill development or digitalization, in every domain, a strong foundation has been laid in the last eight, nine years. The runway is ready. The runway is ready for your take-off. Today, there is a great optimism in the world towards India and its youth. This optimism is about you. This optimism is because of you. And this optimism is for you. Today, there are global voices saying this century is India's century. It is your century, the century of India's youth. There are global surveys saying majority of the big investors want to invest in India. These investors want to invest in you. India's youth. Indian startups are getting record investments. Many global companies are setting up manufacturing plants to make in India. From toys to tourism. Defense to digital India is making headlines across the world. So, this is a historic time when optimism and opportunity are coming together. तात्यों, हमारे देश में हमेशा से नारी शक्ति को और नारी शक्ति ने राष्ट शक्ति को जागृत रखने, राष्ट शक्ति को बढ़ाने का काम किया है. अब आजादी के इस अम्रित काल में महिलाएं हमारी बेटियां, और नए नए पराक्रम करके दिखा रही है. भारत की महिलाएं, आज फाइटर जेट्स उड़ा रही हैं, सेना में कॉम्बेटिव रोल्स में सामिल हो रही हैं. साइंस, टेकनलोजी, स्पेस, स्पोर्ट, ऐसे हर छेत्र में हमारी बेटियां बुलंदियां छू रही हैं. यह उद्गोश हैं कि भारत अब पूरी शक्ति से अपने लक्षांकों की और बढ़ रहा है. साथियों, हमें 21 सदी को भारत की सदी बनाना है. और इसलिए, यह जरूरी है कि हम बरतमान से दस कदम आगे की सोचें. हमारी सोच फुचरिस्टिक हो, हमारी एप्रोच फुचरिस्टिक हो. यह जरूरी है कि युवा आकांग्छाओं की पूर्ति के लिए आप पॉजिटिव डिस्रप्शन करें. विश्व के आधुनिक देशों से भी आगे चलें. अगर हम याद करें, आज से दस बिस वर्ष पुर्व, ऐसी कितनी ही चीज़े अस्वित्व में भी नहीं थी. जो आज हमारे जीवन का अभिन्न हिस्सा है. इसी तरह आने वाले कुछ वर्षों में संबवतह ये दसक खत्म होने चे पहले-पहले, हमारी दुनिया एकदम बदलने वाली है. आर्टिफिशल इंटलिजेंस, मशिन लर्निंग, इंटरनेट अब तिंग्स और A.R.V.R. जैसी इमर्जिंग टेक्नलोजी एक नए स्वरूप पे इवाल हो चुकी होंगी. टेटा साइंस और साइबर सिकुरिटी जैसे शब्द कहीं जादा गहराई से हमारे जीवन के हर आयाम से जुड़ चुके होंगी. हमारी सिक्षा से लेकर देश की सुरक्षा तक, हेल्केर से लेकर कॉम्मिनिकेशन तक, सब कुछ एड़बांस टेक्नलोजी के जरिये एक नए अवतार में दिखने वाला है. आज जिन कामों का अस्तित्व भी नहीं है, आने वाले समय में, वो युवाओं के लिए मेंन्स्ट्रीम प्रोफेशन होने की संभावना है. इसलिए ये जरूरी है कि हमारे युवा फ्यूचर स्किल्स के लिए खुद को तयार करे. दुनिया में जो कुछ नया हो रहा है, हमें उससे खुद को जोड़ना होगा. जो काम कोई नहीं कर रहा है, हमें उन्हें भी करना होगा. नई पीड़ी को इस माइंड सेट से तयार करने के लिए देश नई रास्तिय शिख्षानिती के जरिये. प्रैक्टिकल और फिटरिस्टिक एजुकेशन सिस्टिम तैयार कर रहा है. आज स्कूल से ही इनोवेटिव और स्कील ओरियेंटेड एजुकेशन पर फोकस है. युवाओं के पास आज चॉइस के हिसाब से आगे बढ़ने की आजादी है. ये बुनियात वविश्च के भारत का अंदिर्मान करने वाले फ्यूचर रेडी युवाओं को तैयार करेगी. साथियों, आज इस तेजी से बदलते विश्व में, स्वामी विवेकरन जी है, दो संदेश हर युवाओं के जीवन का हिस्सा होने चाहिए. ये दो संदेश हैं, इंस्टिजूशन और इनोवेशन. इंस्टिजूशन तब बनता है, जब हम अपने विचार को विश्थार देते हैं, टीम स्पिरिट से काम करते हैं. आज हर युवाओं को चाहिए, कि वो अपनी इंडिविजल सक्सेस को टीम सक्सेस के रुपे विस्तार देगे. यही टीम स्पिरिट, टीम इंडिया के रुपे विक्सीद भारत को आगे ले जाएगा. मेरे युवासाथियों, आपको स्वामी विवेखानन जी एक और बात याद रख रही है. इनोवेशन के लिए भी स्वामी विवेखानन जी कहते थे, हर काम को तीन चर्णों से गुजरना पड़ता है. उपहाच, विरोत और स्विक्रुति. और अगर इनोवेशन को एक लाइन में परिभाशित करना है, तो वो यही है. उदानर के लिए, कुछ साल पहले देश में, डिजिटल पेमेंट की शुरात होई थी. तो कुछ लोगों ने इसका खूब मजाक उड़ाया था. स्वच्च भारत अभ्यान शुरू हुआ, तो भी इन लोगों ने कहा कि यह सब भारत में चलने वाला नहीं है. देश गरीबों के लिए, बैंकों में जंदन खाते खुलवा रहा था, योजना लेकर आया, उसका भी मजाक उड़ाया. कोवीड के समय हमारे वैज्ञानिक स्वदेशी वैक्षिन लेकर आये, तो उसका भी उपहास किया गया, कि यह काम भी करेगा या नहीं. लेकिन आप देखिए, आज भारत डिजिटल पेमेंट में वर्ल लिडर है, आज जंदन खाते हमारी एकोनोमी के एक बड़ी ताकत है, वैक्षिन के खेत्र में भारत के उपलब्दी की दुनिया में चर्चा हो रही है, इसलिए आप युवाओं के पास अगर कोई नया आइ आइडिया है, तो याद रखें कि आपका उपहास हो सकता है, विरोध हो सकता है, लेकिन अगर अपने आइडिया पर आपको यकीन है, तो उस पर ठीके रहिए, उस पर भरोसा मनाये रखिए, आपकी सबलता मजाद बनाने वालों की सोच से कहीं बड़ी साबित होगी, साथियों, युवाओं को साथ लेकर, आज देश में लगातार, कुछ न कुछ नए प्रयास और नए प्रयोग हो रहे हैं, इसी कड़ी में, नेशनल यूथ फेस्टिवल में भी, देश के अलग-अलग राज्यों के युवा, विबिन प्रतियोगीताव में हिस्सा लेने के लिए जुटे हैं, ये कुछ-कुछ, कॉम्पिटिटिव और कॉपरिटिव फेडरलिज्म की तरह हैं, क्या अलग-अलग राज्यों के हुआ, स्वस्त प्रतिश पर्धा की भावना लेकर, अपने कौशल का प्रदसन करने आए, यहां ये ज़्यादा महत्पपूर नहीं है, कि कौन जीता, क्योंकि हर सिती में जीत भारत की होगी, क्योंकि यूथ फेस्टिवल में हमारे युवाओं का टैलन निखर कर सामने आएगा, आप यहां एक दूसरे से कंपुटिशन करने के साथ साथ, एक दूसरे के साथ कोपरेट भी करेंगे, इसलिए तो कहां जाता है, कि कौमपुटिशन तब ही हो सकता है, जब उसमें भाग लेने वाले एक नियम को पालन करवाने में, एक दूसरे का सहयोग करें, हमें कौमपुटिशन और कोपरेशन की स्पृरीट को लगातार आगे बढ़ाना है, हमें हमारे हर लक्ष में यह सोचना है, कि हमारी इस सभलता से देश कहां पहुँचेगा, आज देश का लक्ष है, विक्षिद भारत, ससक्त भारत, हमें विक्षिद भारत के सपने को पुरा किये बिना, न रुकना है, न विराम करना है, मुझे विश्वास है, हर युवा, इस सपने को अपना सपना बनाएगा, अपने कंदों पर देश की ये जिम्मेदारी लेगा, इसी विश्वास के साथ, आप सभी को एक बार फिर, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुपकामनाएगे,